एक ऐसी जादुई क्रीम जिसको सिर्फ रात को सोने से पहले अपने चेहरे पर लगाएं, आपके चेहरे की सारी दिक्कतें सिर्फ सात दिन में आपके चेहरे से ख़त्म करने वाली है। इतना गजब का रिजल्ट आपकी स्किन को देने वाली है ये कि अगर आपकी स्किन बहुत डल है, काली हो चुकी है, बहुत ज़्यादा टैनिंग चेहरे पर आ चुकी है या फिर चेहरे पर किसी भी तरह के दाग धब्बे हैं, चेहरा बहुत ही ऑयली है, तो आपकी स्किन से ये सारी प्रॉब्लम ख़त्म करने वाली है। बस क्या आपको इसको सिर्फ रात को सोने से पहले सात दिन अपने चेहरे पे लगा के ट्राई करना है। आपको खुद आपका जो चेहरा है वो मोती जैसा चमका हुआ नजर आएगा। आपकी चेहरा बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग होना शुरू हो जाएगा, चेहरे के दाग धब्बे हल्के होना शुरू हो जाएंगे, चेहरे पे जितने भी एजिंग साइन हैं वो भी कम हो जाएंगे और आपके चेहरे पे जितने भी डार्क सर्कल हैं या फिर डलनेस है आपकी स्किन पे वो क्लियर होना शुरू हो जाएगी। तो चलिए हमने इसको किस तरीके से रेडी करना है शुरू करते हैं। गाइस आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अगर ऐसी ही फेस एंड हेयर से रिलेटेड यूजफुल रेमेडीज आप मेरे चैनल पे देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस क्रीम को रेडी करने के लिए हमें इसमें एक चम्मच हनी लेना है। हनी हमारी स्किन पे बहुत ही अच्छा एक ब्लीचिंग एजेंट होता है जो कि हमारे चेहरे को बहुत ही अच्छे तरीके से Fair करने का काम करता है, स्किन को क्लियर बनाता है, साथ ही चेहरे को बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ बनाने में हमारी हेल्प करता है। नेक्स्ट इसमें एलोवेरा जेल डालना है। एक चम्मच ही हम एक चम्मच ही हम यहाँ पर एलोवेरा जेल डालेंगे। अगर एलोवेरा की क्वांटिटी हमें बढ़ानी होगी तो बाद में हम इसकी जो क्वांटिटी है इसमें बढ़ा सकते हैं। एलोवेरा हमारे चेहरे के दाग धब्बों को कम करता है। चेहरे पे अगर सनबर्न से हमारे चेहरे पे बहुत ज़्यादा टैनिंग हो चुकी है तो उसको हल्का करता है, चेहरे पे कालेपन को ख़त्म करता है और चेहरे के जितने भी एक्ने वगैरह की प्रॉब्लम है उसको कम करता है, चेहरे पे एजिंग साइन है उसको हल्का करता है और हमारे चेहरे की जो डलनेस और ड्राइनेस है उसको चेहरे से ख़त्म करके चेहरे को बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है। हमारे चेहरे पे एक नेचुरल मॉइस्चराइजर के तौर पे एलोवेरा जेल जो है बहुत ही अच्छा काम करता है। इसको लगाने के बाद किसी भी मॉइस्चराइजर की हमें अपने चेहरे पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, इतना बेस्ट मॉइस्चराइजर हमारे चेहरे के लिए ही है। नेक्स्ट इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल हमें डालना है जो, जो कि हमारे चेहरे की एजिंग साइन जैसे झाइयाँ, झुर्रियाँ और पिगमेंटेशन इसको हमारे चेहरे से हल्का करता है, चेहरे के दाग धब्बों को हल्का करता है, चेहरे पे जितना भी कालापन है उसको हटाता है और चेहरे को बहुत ही अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज करता है। नेक्स्ट इसमें हमें एक छोटा पाउच कॉफ़ी पाउडर का डालना है। कॉफ़ी जो होती है वो हमारे चेहरे को बहुत ही अच्छे तरीके से Fair करती है, चेहरे की ब्राइटनेस को बढ़ाती है, चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हैं, चेहरे पे डार्क सर्कल के निशान हैं उसको ख़त्म करती है और किसी भी तरह की हमारे चेहरे पे कालापन है या फिर हमारे चेहरे पे पिगमेंटेशन वगैरह है उसको हल्का करने में बहुत ही अच्छे से हमारे चेहरे पे हेल्प करती है। इन सबको हमें बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा और थिक इसको बनाना चाहते हैं तो एलोवेरा को बढ़ा सकते हैं इसमें।
एक से दो चम्मच एलोवेरा का यूज़ यहाँ पर आप कर सकते हैं। एक क्रीमी फॉर्म में हमें यहाँ पर इसको बनाना है। इस क्रीम को बहुत अच्छे तरीके से आपको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इस क्रीम का जो एप्लीकेशन है आपको रात को सोने से पहले अपने चेहरे पे करना है। तो फेस को वॉश करने के बाद आप अपने फेस को पहले रोज़ वाटर से अच्छे तरीके से क्लीन कीजिए। रोज़ वाटर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप रखिए, उससे डेली अपने फेस को ज़रूर क्लीन करके सोइए। इससे हमारे पोर्स जो है वो क्लीन रहते हैं और हमारे चेहरे पे ओपन पोर्स की या फिर ब्लैक एंड वाइटेड की प्रॉब्लम नहीं बनती है। तो इसलिए डेली जब भी आप रात को सोने जाते हैं आप अपने फेस को रोज़ वाटर से ज़रूर क्लीन करके सोइए। जब आप रोज़ वाटर से अपने फेस को अच्छे तरीके से क्लीन कर लेंगे, उसके बाद इस क्रीम का अपने फेस पे एप्लीकेशन करेंगे। चार से पाँच मिनट अपने फेस पे अच्छे तरीके से इस क्रीम से आपको मसाज देनी है। मसाज से क्या होता है, हमारे चेहरे पे बहुत ही अच्छे से ब्लड फ्लो बढ़ता है और इसकी वजह से हमारा चेहरा बहुत ही अच्छे से ग्लो करता है। चेहरे की ब्राइटनेस बढ़ती है और चेहरे का कलर जो है वो Fair बनता है। तो अच्छे तरीके से आप जब मसाज करेंगे, आपने आइज़ एरिया पे भी इसको अच्छे से मसाज कीजिए ताकि आपके चेहरे पे जितने भी डार्क सर्कल हैं वो खत्म हो सके और अपने नेक एरिया पे भी आप अच्छे तरीके से मसाज कीजिए ताकि नेक का जो ढीलापन है वो टाइट हो सके। अच्छे से जब आप इसकी मसाज कर लेंगे तो आप पाँच मिनट इसको अपने चेहरे पे ऐसे ही छोड़ दीजिए लगा। उसके बाद आप अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से वॉश कीजिए। वॉश करने के बाद आप देखेंगे आपका चेहरा आपको बहुत ही ग्लोइंग लगने लगेगा और धीरे धीरे ये जो क्रीम है आपके चेहरे की सारी दिक्कतों को ख़त्म करना शुरू कर देगी। सिर्फ सात दिन इसका इस्तेमाल करके देखें, रेगुलर इस्तेमाल करके देखें, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट आपके चेहरे को ये देने वाली है। इस क्रीम को आप ज़रूर रेडी कीजिए, इसका एप्लीकेशन कीजिए और इसके एप्लीकेशन के बाद आपके चेहरे को जो रिजल्ट मिले हैं प्लीज़ आप मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में आके। इससे क्या है, फ्यूचर में जो रेमेडीज़ मैं आपके साथ में शेयर करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। यहाँ पर मैं अपनी वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय।